PUBG Mobile India. दोस्तों हम बात कर रहे हैं pubg mobile के बारे में। पिछले साल ये गेम था वो बैन हुआ था, उसके बाद से अटकलें लगाई जा रही थी शायद से गेम आपको दोबारा से देखने को मिल जाए। काफ़ी सारे एड्स वगैरह भी देखने को मिले। फिर कहा जा रहा था शायद फौजी गेम आने के बाद इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिले, और फौजी गेम आके लगता है चला भी गया, लेकिन तब भी pubg mobile के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। और रिसेंटली कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन पता चली शायद से pubg के ऊपर कंप्लीट बैन लग सकता है। जी हाँ, ये एग्जैक्टली क्या है, किस तरीके से काम कर रहा है, इसके बारे में इस वीडियो में बात करते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वही लाइक शेयर सब्सक्राइब आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे pubg mobile के बारे में। देखो, pubg mobile के ऊपर बैन क्यों लगा था? क्योंकि इंडिया चाइना के बीच में टेंशन थी और वहां पे चाइना को प्रेशराइज करना था। इससे पहले टिकटॉक और बाकी ऐप्स के ऊपर भी बैन लगाया गया था, और अभी छब्बीस जनवरी वाले दिन खबर आ गई थी कि जो टिकटॉक का बैन है ना वो कंप्लीटली परमानेंट रहने वाला है। और इसके बाद जो टिकटॉक की जो पेरेंट कंपनी है बाइट डांस, उसने इंडिया में अपनी जो ले ऑफ होते हैं, जो वर्कफोर्स होती है वो भी कम करना चालू कर दिया, और इंडिया के बाहर अब उसने जाना चालू कर दिया है। तो टिकटॉक और बाइट डांस की बात तो ये हो जाती है कि यहाँ पे आपको ये देखने को मिल रहा है कि वो तो वापस आने ही नहीं वाला, क्योंकि जो बाइट डांस है वो कंप्लीटली चाइनीज है, उसका आप देखा है तो इंडिया से कनेक्शन जो कंप्लीटली रिमूव हो चुका है। और गवर्नमेंट भी ऐसी बेवकूफ़ नहीं है कि जो बाइट डांस जैसी कंपनी को दोबारा से अलाउ करे इंडिया में। तो यार ये बात टिकटॉक की अलग हो जाती है। इसके बाद बारी आती है pubg की। अब pubg mobile देखा जाए तो चाइनीज कंपनी टेंसेंट ने किया था। उसके बाद गवर्नमेंट ने क्या बोला था कि चाइना के सर्वर पे स्टोर होता है डेटा और वो अनसिक्योर्ड है, इसलिए हम बैन कर रहे हैं। इसके बाद सारी चीज़ें उन्होंने दोबारा से फिक्स करी, pubg mobile India को यहाँ पे स्टैब्लिश किया। आप लोग को मालूम है एक ऐड आया था ना टीवी का, जिसके अंदर PUBG mobile India coming soon आ रहा था। दिवाली के टाइम ये आपको ऐड देखने को मिला। तो प्लानिंग ऐसी थी कि दिवाली वाले दिन उसको रिलीज कर देंगे, लेकिन क्या होता है एंड मोमेंट पे सारी चीजें बेकार हो जाती है और ये चीज आपको देखने को मिलती नहीं है। इसके बाद ही बात करें तो काफी सारी अटकलें लगाई जा रही थी कि जो गवर्नमेंट है ना वो जानबूझ के इसको अलाउ नहीं कर रही है। अगर हम बात करें तो दो अलग अलग आरटीआई एप्लीकेशंस भी फाइल हुई थी इस बीच में, और दोनों के बीच में पता है क्या इन्फॉर्मेशन पता चली थी। एक में पता चला था कि गवर्नमेंट जो है वो pubg mobile या इससे रिलेटेड कोई और जो एंटिटी होती ना, जो ऐप्स उन्होंने अभी बैन करी उन्हें अनबैन तो करने वाली नहीं है। और एक और आरटीआई जो अभी रिसेंटली फाइल करी थी मिस्टर चेतन भवानी ने गिज्मो टाइम से, उससे पता चलता है कि गवर्नमेंट के पास जो pubg mobile India वो भी परमिशन लेने के लिए आए ही नहीं है और उसके रिलीज होने का ना कारण कुछ और ही हो सकता है। और उसके बाद ये भी खबर पता चली थी कि जब फौजी गेम आ जाएगा उसके बाद इसको लाया जाए, क्योंकि फौजी गेम को एक एडवांटेज देना चाहते क्योंकि वो एक मेड इन इंडिया गेम है, और उसके बाद pubg आएगा। लेकिन अभी रिसेंटली सिचुएशन देख के ऐसा लग रहा है कि जो pubg mobile है उसके ऊपर जो बैन है ये परमानेंट हो सकता है और शायद कभी देखने को नहीं मिले, क्योंकि अगर देखने को मिल रहा होता वो आपको पहले से ही देखने को मिल चुका होता। यहाँ पे कुछ बातें और क्लियर कर देना चाहता हूँ। ऑफिशियल गवर्नमेंट के सोर्सेज से ये भी पता चला था कि गवर्नमेंट ने बोला था कि जो pubg mobile है ना उसके ऊपर बैन लगाया गया था, अब उसके ऊपर बैन हटा देंगे तो बात क्या रह जाएगी, दूसरी कंपनी से घुमा फिरा के अपने प्रोडक्ट्स को इंडिया में लॉन्च कर ही देंगी ना, दूसरी सारी ऐप्स तो लॉन्च हो ही जाएंगी। टिकटॉक बैन किया था तो टिकटॉक घूम फिर के अगर इंडिया में वापस आ जाए क्या हो सकता है, उसके कंपैरिजन में क्या हो गया, टिकटॉक तो बैन किया लेकिन टिकटॉक जैसे लाखों जो दूसरी ऐप्स है वो खड़ी होगी, काफ़ी सारी नॉन चाइनीज ऐप्स भी आपको यहाँ देखने को मिल रही है जो टिकटॉक का एग्जैक्टली रिप्लिकेशन वगैरह देखने को मिल रहा है वहाँ पे, वहाँ पे कुछ नहीं कर सकते। तो देखा है तो ये पूरी कहानी आपको देखने को मिल रही है। pubg mobile के साथ भी ऐसा ही हो सकता है कि जो गवर्नमेंट ने एक बार जो बैन लगाया ना वो अनबैन देखने को ना मिले। इसके साथ दूसरी बात आती है कि गवर्नमेंट से बोला गया कि pubg mobile अगर दूसरे किसी नाम से अगर आए तो उसके बारे में क्या, उसके बारे में अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ना ही गवर्नमेंट से इन्होंने अभी कोई परमिशन ली है। अब बात ये समझ में नहीं आती कि जो pubg mobile है उसके बारे में कहा क्या गया है, यानी कि मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं कि pubg mobile को ऐड बनाने की ज़रूरत क्या थी जब तक उन्हें परमिशन नहीं मिल रही। मेरे को लगता है कुछ इंटरनल मैटर है और गवर्नमेंट भी अभी सेटिस्फाई नहीं कि pubg को इंडिया में लाया जाए, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से ये बोलना है कि भले ही जो गेम होता है उसके सर्वर आपने इंडिया में स्टैब्लिश कर दी, pubg mobile India की जो कंपनी होती है वो आपने बेंगलोर में सेटअप कर दी, इंडियन लोगों को हायर उसके अंदर कर दिया, लेकिन at the end of the जो गेम है उसका डेवलपमेंट चाइना में हुआ है। शायद ये एक रीज़न हो सकता है जिसके कारण से वो अभी तक आपको देखने को नहीं मिल पा रहा है। और जिस तरीके से टिकटॉक वाला जो बैन परमानेंट हो चुका है, शायद से pubg वाला बैन भी परमानेंट हो सकता है। तो यार ये एक बात हो जाती है परमानेंट बैन के बारे में, लेकिन वहीं एक पॉजिटिव न्यूज़ भी है यहाँ पे, वो ये कि दूसरे सोर्स से पता चला कि अभी pubg mobile कॉर्पोरेशन है ना, उसने अभी अपनी तरफ से एक अच्छी सी टीम स्टैब्लिश करी नहीं है जो कि सामने से जाके गवर्नमेंट से बात करे कि pubg mobile को किस तरीके से अनबैन किया जा सकता है, साथ में मिलकर किस तरीके से काम किया जा सकता है। यानी कि वो गवर्नमेंट से पूछे एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या और उस प्रॉब्लम को वो कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अभी इसके बारे में ढंग से इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, हालांकि इन्फॉर्मेशन भी निकल कर आई थी। और इसके साथ ये भी पता चला था कि मार्च और अप्रैल के बीच में लोग बातचीत शुरू करने वाले दोबारा से, यानी कि आप लोगों ने कुछ समय पहले खबर सुनी थी ना कि मार्च तक आपको शायद pubg mobile देखने को मिल जाए, शायद मार्च अप्रैल तक बातचीतें शुरू हो जाए और उसके बाद ये चीज़ देखने को मिल जाए। क्योंकि देखा जाए तो pubg mobile जिंदा है, उसके कोरियन सर्वर इंटरनेशनल वर्जन लोग आज के समय में खेल रहे हैं, लेकिन बात यह हो जाती है कि जो इंडियन वर्जन जो आने वाला था ना उसका जो ऑफिशियल रोल आउट है वो देखने को नहीं मिल रहा और उसको प्ले स्टोर पर लाने का वो कारण नहीं मिल रहा, क्योंकि टेंसेंट को भी मालूम है कि जो pubg है ना वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, इंडियन ऑडियंस को काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसलिए वो मतलब कोशिश तो करेंगे लेकिन अभी शायद कोशिश नहीं कर रहे हैं, थोड़े समय रुक रहे हैं और आने वाले समय अच्छे तरीके से कोशिश करें, उसके बाद ही चीज़ें देखने को मिले। लेकिन डेफिनेटली जो पुराना जो बैन था वो लगा हुआ रहेगा, हो सकता है कुछ चीज़ें निकल कर आए, लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी कि आने वाले कुछ महीनों के अंदर ही चीज़ें देखने को मिले। कहा गया कि मार्च और अप्रैल में, क्योंकि अभी जो pubg कॉर्पोरेशन है क्राफ्टन है ना, उन्होंने अभी भी ढंग से गवर्नमेंट को अप्रोच नहीं किया, इसलिए सारी परमिशन सारे क्लैरिफिकेशन होने के बाद ही ये गेम शायद आपको दोबारा से देखने को मिले। वेल, अभी भी कहानी काफ़ी ज़्यादा अजीबोगरीब है, किसी को नहीं पता आपको pubg mobile कब देखने को मिलेगा इंडिया के अंदर। फौजी गेम के आने के बाद बोला जा रहा था कि pubg mobile से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देखने को मिली, क्योंकि फौजी गेम को एक एडवांटेज दिया जा रहा था। लेकिन अभी देख के ऐसा लग रहा है कि दो चीज़ें हो सकती है, यानी कि हो सकता है कि pubg के ऊपर परमानेंट बैन लग गया, वो आपको कभी देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन ये भी हो सकता है कि आने वाले कुछ समय के बाद या थोड़ा समय बीत जाए तो हो सकता है कि एक नया गेम आपको देखने को मिले pubg mobile के रूप में ही, या फिर pubg नाम हटा के वो किसी दूसरे नाम से उसे रिलीज कर दें, ये भी बात हो सकती है। जी हाँ, कुछ इस टाइप की बातें भी हो सकती हैं। देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहती है कहानी। लेकिन फिलहाल के समय में देखा है तो pubg का इंतजार सब लोग कर रहे हैं और फौजी गेम भी आया था, उसके लाखों डाउनलोड्स हो गए थे और प्ले स्टोर पर साढ़े तीन स्टार रेटिंग भी उसे मिल चुकी है। लेकिन फिर भी देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहता है। जो फौजी है वो तो pubg की जगह ले नहीं पाया, लेकिन क्या pubg वापस आता है कि नहीं आता, आने वाले समय इसका आंसर आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो वेल आप लोग बताइए, क्या आप लोग क्या लगता है, क्या pubg के ऊपर जो बैन लगा हुआ है क्या परमानेंट रहेगा या फिर आगे चल के इसको बहुत ही जल्दी लिफ्ट भी किया जाएगा? जो भी आपका आंसर नीचे कमेंट में बताना ना भूलो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.